जय Hind friends, welcome back to my channel. तो आज का वीडियो लेके मैं S C O serial number 53 के लिए। तो S C O serial number 53 के बारे में आपको बता दूँ, आप लोग काफ़ी लोग काफ़ी ज़्यादा डाउट्स में हो। तो आपके कब इसके आपको फॉर्म भरने हैं, कब आपके वाई के इसके एंट्रेंस होंगे, सारी कुछ चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो क्लियरली इनको सुनना आप और नोट कर लेना, because आपके पास टाइम बहुत ज़्यादा ही कम है। तो देखिए, जो भी एस सी ओ कैंडिडेट्स हैं, जो भी फॉर्म के लिए अप्लाई कर रहे हैं 53, उनके लिए जो लास्ट डेट है वो लास्ट डेट कब तक का होगा? लास्ट डेट होगा 21 ऑफ जनवरी। अब की बार के लिए 21 जनवरी 2023 आपका लास्ट डेट होगा। और ये लास्ट डेट कब के लिए है? आपके डॉक्यूमेंट आपके रिकॉर्ड में पहुंचने के लिए है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जानकारी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका जो भी रिकॉर्ड हो वहाँ तक आपके 21 जनवरी 2023 तक आपके डॉक्यूमेंट्स पहुँच जाने चाहिए विद अप्रूवल ऑफ। अगर आपके यूनिट में कमांड लेफ्टिनेंट कर्नल की है तो आपका इंटरव्यू होगा ब्रिगेडियर से। अगर आपके यूनिट में कमांड कर्नल की है तो आपका इंटरव्यू होगा मेजर जनरल। सो ये चीज़ क्लियर रखना। ये इंटरव्यू होने के बाद जो भी सारी प्रोसीजर है, कुछ नहीं करना होता इसमें, ना कोई फॉर्म भरना होता है, ना कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें हैं। जस्ट अपने आप कंपनी के लक्ष्य मिली, वो आपके डॉक्यूमेंट्स तैयार करेगा, आपके इंटरव्यूज़ होंगे और सेम वो रिकमेंडेशन वाला जो आपके पेजेस हैं और जो फॉर्म्स की डिटेल है वो आपके रिकॉर्ड में पहुंचा दी जाएंगी। तो बस इतना सा काम आपको करना है इसके लिए। बट इसके साथ में एज क्राइटेरिया में बहुत लोग अभी भी इसमें डाउट में हैं, तो एज में बता दूं 30 से लेके 35 साल आपकी एज क्राइटेरिया है। दूसरी चीज़ है, आपके लिए एक वाईएलसी एग्ज़ाम कंडक्ट होता है जो कि एसीसी एग्जामिनेशन के 4 से 5 दिन के बाद होता है। सो जो वाईएलसी एग्ज़ाम कंडक्ट होता है वो एसीसी एग्ज़ाम के 4 से 5 दिन के बाद होता है। तो अगर अब की बार एसीसी एग्ज़ाम 1 फरवरी को कंडक्ट होता है तो आपके वाईएलसी का जो डेट होगा, ये डेट होगा 6 तक। मेरे पास अभी तक ऑफिशियल लेटर नहीं आए हैं। अगर मेरे को ऑफिशियल लेटर मिलता है तो मैं अपने टेलीग्राम के थ्रू, जो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है उसके थ्रू मैं आप लोगों को इन्फो कर दूंगा। सो ये है यहाँ पे एक बेसिक सा डिटेल। अभी इसके बाद आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है ये 30 से 35 साल का जानना। दूसरा है वाईएलसी के बारे में। वाईएलसी एग्ज़ाम देने से फ़ायदा क्या है आपको? आपको 18 वीक का ट्रेनिंग करने का मौका मिल जाता है। कहाँ पे? ओटीए चेन्नई में, जिसमें आपकी 50 सीटें होती हैं एससीओ कैंडिडेट्स के लिए and medical NTR entry के लिए। सो, इसके लिए 50 सीटें हैं। जितने लोग इसमें से क्वालिफाई करेंगे वो एक दिन के लिए वहाँ पे स्क्रीनिंग के लिए आपको बुलाया जाता है। उस स्क्रीनिंग के अंदर जितने लोग इन होते हैं वहाँ स्टे करते हैं और वो टोटल क्वांटिटी उनकी होती है 50। और इस साल का मैं आपको बता दूं वाईएलसी का जो अपडेट है काफ़ी अच्छा है, फीडबैक पहले से कम्प्लीटली चेंज है। तो वाईएलसी ज़ीरो सिक्स में काफ़ी ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो कि एसीसी में अब की बार जो रिकमेंड हुए हैं वो वाईएलसी ज़ीरो सिक्स से maximum of the candidates YLC वाले हैं। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ है आपके लिए Y C zero seven already run हो रही है, आपकी यूनिट में भी जो लोग होंगे उनसे आप फीडबैक पूछ सकते हैं कि फीडबैक क्या रहा है वाई सी ज़ीरो सेवन का। सो वो भी आपको बता देंगे। वाई सी ज़ीरो सेवन अभी रनिंग चल रही है। तो अगर आपको जाना है वाई सी ज़ीरो सेवन में तो Y C sorry Y C zero eight के लिए आपके लिए जो ए सी सी अभी होने वाली है A C C one two eight ये और एस सी ओ जो एस सी ओ अपनी फिफ्टी थ्री होगी, ये जाएगी वाई सी ज़ीरो एट के अंदर। सो आप अपने अभी से तैयारी स्टार्ट कर दो because Y सी अच्छा प्लेटफॉर्म है आपके लिए। और अगर आपको वाई सी रिगार्डिंग नोट्स चाहिए तो नोट्स भी हमारे पास मिल जाएंगे। नोट्स के लिए आपको सिंपली इस नंबर पे व्हाट्सअप करना होगा और जो भी नोट्स के कॉस्ट हैं, डिटेल्स हैं, क्या क्या चीज़ें प्रोवाइड करें वो आपको मिल जाएगा। अगर मैं यही बात करूं आपके रिकमेंड आपके इसके बाद एसएसबी की बात करूं मैं कि आपकी एसएसबी की डेट कब तक आ जाएगी, तो आपकी एसएसबी आप मान के रखिए अभी के हिसाब से सितंबर से अक्टूबर तक आपकी एसएसबी की डेट आएगी। जो भी कैंडिडेट्स अभी अप्लाई करने वाले हैं 53 के लिए सितंबर टू अक्टूबर, because अभी आपका ऑलमोस्ट एसीसी के पास में चल रहा है। आप लोग पूछते हो सर आपको कहाँ से लेटर मिला, अभी तक भाई लेटर नहीं मिला, बट जो एक सेट पैटर्न फॉलो कर रहे हैं, जब एसीसी की आपकी एसएसबी होती है उसी समय एससीओ की भी एसएसबी उसी के आसपास चलनी शुरू हो जाती है। तो अभी आप पैरेलल चल रहे हो, जैसे अभी एसीसी वन टू सेवन के साथ में SCO 51 वालों की एसएसबी चली है, 52 वालों का कब चलेगा, अभी आपके जो वन टू सेवन वालों ने क्लियर किया है मार्च अप्रैल तक उनकी एसएसबी चल जाएगी। तो आपकी एसएसबी जो एससीओ अभी देने वाले हैं SCO 53 के लिए जो भी अप्लाई करेंगे उनकी एसएसबी का टाइमिंग सितंबर से अक्टूबर के बीच में होगा। तो अभी से तैयारी स्टार्ट करो, आज से करोगे तो सितंबर अक्टूबर तक जाते वक्त आप पूरे तैयार हो जाओगे। सो, आपकी एसएसबी की डिटेलिंग बाद बाकी अगर आप ट्रेनिंग पीरियड का पूछना चाहो कि भाई ट्रेनिंग कितने पीरियड की होती है, तो ये 11 महीने का आपका ट्रेनिंग का पीरियड है। 11 मंथ्स आप ट्रेनिंग करोगे ओटीए में और उसके बाद आप एक जीसी बन के बाहर निकलते हैं। सो I hope कि ये डिटेलिंग आपको थोड़ी बहुत अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप पक्का वीडियो को जो पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करें, चैनल को जितना जितना हो सके लोगों के साथ शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। So once again if you like this video please like subscribe my channel. Thanks for watching this video. जय हिंद।